हेलो फ्रेंड्स, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं मूंग की दाल का नाश्ता, जो बहुत क्रिस्पी बनेगा और बहुत टेस्टी बनेगा। टी टाइम के खाने वाला आज हम मूंग की दाल से स्नैक बना रहे हैं, जिसको बनाने के लिए हमने मूंग की दाल ली है। उसे अच्छे से भिगो देंगे और दो तीन बार तक साफ पानी से धो करके रख लेंगे। उसके बाद इसे चार घंटा के लिए भिगो करके रख देंगे। जब चार घंटा हो जाएंगे उसके बाद हम देखेंगे हमारी दाल अच्छे से फूल गई है। अब इसे धो करके उसका पूरा पानी निकाल करके छन्नी में रख देंगे। जब पूरा पानी निकल जाएगा उसके बाद इसका हम पेस्ट बना लेंगे। ये मूंग की दाल का नाश्ता बहुत टेस्टी और क्रिस्पी बनता है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके इसका एक महीन बैटर बना लेंगे। एक एक चम्मच पानी डालते जाएंगे और इसे पीसते जाएंगे। हमारी दाल का पूरा छिलका नहीं निकला था, इसलिए थोड़ी सी कलर इसका दबा हुआ है। अगर आपके पास धुली दाल है तो उससे बनाइए। अब इसमें डालेंगे हम नमक, अजवाइन, जीरा, चिली फ्लेक्स, आटा लेंगे हम। ये वही आटा है जिस आटा से हम रोटी बनाते हैं, गेहूं का आटा। इसमें थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और इसे मिलाते जाएंगे। आटा डालते जाएंगे और इसका एक हम गाढ़ा सा आटा गूंथ करके रख लेंगे। जैसे हम रोटी के लिए आटा गूंथते हैं वैसा ही आटा गूंथ करके हम रख लेंगे। इसमें थोड़ा थोड़ा आटा डालते जाएंगे। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच हल्दी। मुझे पहले डालने की याद नहीं थी, इसके लिए मैं सॉरी बोलती हूँ। आप इसमें पहले डाल देना जब नमक डालना। मुझे अभी याद आई है इसलिए मैंने अभी डाला है। अब इसका आटा गूंथ करके रख देंगे हम। हमारा आटा गूंथ गया है। अब इसकी हम लोइयाँ काट लेंगे। लोइयाँ बना करके रख लेंगे। अब इसके लगाने के लिए हमने बनाया है लेप। एक कटोरी ली है, उसमें एक चम्मच घी लिया है और एक दो चम्मच हमने maida लिया है। maida की जगह आप कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। इससे जो हम नाश्ता बना रहे हैं और भी क्रिस्पी और परतदार बनेगा। अब हम बड़ी सी पूड़ी बेलेंगे और इसमें लेप लगा लेंगे घी का। इसे मोड़ करके बेलते जाएंगे। जैसा हम बना रहे हैं ऐसे ही आप बनाइए, बहुत अच्छा क्रिस्पी परतदार नाश्ता बनेगा। अलग अलग लेयर खुलेगी इसकी, इस नाश्ता की। आपको बहुत पसंद आएगा। टी टाइम के खाने वाला आज हम नाश्ता बना रहे हैं। जब भी शाम के समय आपको भूख लगे इस नाश्ता को आप ज़रूर बना करके रख लीजिए डब्बा भर के। चाहे जब इच्छा हो कुछ खाने की क्रिस्पी चटपटा, तो इस नाश्ता को आप बना करके रख लीजिए और खाइए। ठंडी में ही ख़राब भी नहीं होता है।
ऐसे मोड़ते जाएँगे बार बार और इसमें घी का लेप लगाते जाएँगे और सूखा मैदा डालते जाएँगे और एक कटोरी लेंगे या फिर आप गिलास ले लें, उससे हम चाँद के आकार की डिजाइन के काटेंगे कुरकुरे। ये मूंग की दाल का नाश्ता है, बहुत क्रिस्पी बनता है। ऐसे हम काट करके रखते जाएँगे। पहले कटोरी से काटेंगे, फिर रखेंगे उसमें। ऐसे ऐसे काटने से दो चाँद निकल आते हैं। ऐसे हमें कॉर्नर में रखना है दोनों के। ऐसे ही काटते जाना आप भी। देखो हमने कितने सारे काट लिए हैं। अब हम तेल गरम कर लेंगे। जैसे हमारा तेल गरम हो जाएगा, इन्हें हम तल लेंगे। बिल्कुल हम गोल्डन तलेंगे। गैस को थोड़ा सा स्लो कर देंगे तलते समय, क्योंकि अगर गैस हमारी तेज़ होगी तो ये हमारे ऊपर से जल्दी जलने लगेंगे, अंदर से नहीं सिकेंगे। इसलिए गैस को हम स्लो करके तलेंगे। पहले तेल अच्छा गरम कर लें, उसके बाद जब डालते समय थोड़ा सा गैस को स्लो कर लें, इससे वो और अंदर तक क्रिस्पी बनते हैं और देखने में भी अच्छे लगते हैं, ऊपर बबल्स भी नहीं आते हैं। देखो हमारा कितना सारा नाश्ता बन गया, कितनी जल्दी। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। एक मूंग की दाल से कितना अच्छा हमने टी टाइम के खाने वाला स्नैक बनाया है। इसे आप बना करके रख लीजिए, चाहे एक महीने तक खाते रहिए डब्बा भर के। देखो कितना क्रिस्पी हमारा नाश्ता बना है, कितनी अच्छी लेयर की लेयर खुल रही है और अंदर तक अच्छे से पक गया है। एक साधारण सी मूंग की दाल से हमने कितना सारा नाश्ता बना लिया है और कितना अच्छा, आपने कभी सोचा भी नहीं हो, होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।